कुछ दिनों से ऐप्स की दुनिया में बहुत उथल पुथल मची हुई है। इसकी शुरुआत हुई थी कैरी मिनाटी की roasting video YouTuber versus TikTok the end से। इस वीडियो ने आते ही बहुत रिकॉर्ड तोड़ दिए थे, लेकिन टिकटॉक वालों ने इस वीडियो को यूट्यूब से डिलीट कर दिया, क्योंकि टिकटॉक चाइना का ऐप है और लोगों ने इसका जमकर विरोध भी किया। कैरी मिनाटी के फैंस को गुस्सा तो तब आया जब यूट्यूब ने कैरी मिनाटी के वीडियो को डिलीट कर दिया। तब कैरी के फैंस ने कैरी का जमकर सपोर्ट किया। फिर चाहे Twitter हो या Instagram हो या फिर कोई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो, हर जगह सिर्फ एक ही नाम चल रहा था, कैरी मिनाटी। इतना ही नहीं, फैंस ने टिकटॉक ऐप की इतनी बुरी तरीके से बैंड बजा दी, टिकटॉक को इतना डिसलाइक किया कि उसकी रेटिंग 4.5 से 1.2 पर आ गई। देश में ऐसा पहली बार हो रहा था कि किसी ऐप को इतना हेट किया गया हो, लेकिन सभी के किए पे पानी तो तब फिर गया जब गूगल ने टिकटॉक की रेटिंग भेज दी और करोड़ों रिव्यूज़ को डिलीट कर दिया और वापसी से रेटिंग को पहले जितना कर दिया। मित्रों वर्सेस टिकटॉक। मित्रों भी एक भारतीय ऐप है जो हूबहू टिकटॉक जैसा है। इस पर भी टिकटॉक की तरह वीडियो बनाई जाती हैं। इसकी बढ़ती लोकप्रियता को देखकर फिर से चाइना घबरा गया और इसे भी गूगल ने अपने play store से हटा दिया। लेकिन हमारे देश के कुछ मूर्खों को चीन की ये साजिश अब नज़र नहीं आ रही है और अपना टिकटॉक को प्रेम दिखाने में लगे हुए हैं, जबकि कुछ यूट्यूबर्स और अभिनेताओं ने लाइव आकर सबके सामने टिकटॉक को uninstall कर चीन के मुंह पे करारा तमाचा मारा है। रिमूव चाइना ऐप भी एक इंडियन ऐप है जो ये बताता है कि हमारे फ़ोन में कौन कौन से चाइनीज़ ऐप हैं, जिससे कि हम उन्हें uninstall कर सकें। लेकिन अब गूगल play store ने इसे भी हटा दिया है। गूगल ये सब फैसले चीन के दबाव में ले रहा है, लेकिन शायद गूगल को ये नहीं पता कि कहीं इंडिया से पंगा लेना उसे भारी ना पड़ जाए। इसके बारे में आप क्या सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।